या देवी सर्वभूतेषु Maa Chandraghanta रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Purity of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि नवरात्रि के तीसरे दिन हमें माँ भगवती दुर्गा के किस स्वरूप की आराधना करनी चाहिए, कौन से स्वरूप की पूजा करनी चाहिए, आज के दिन की पूजा विधि क्या है, किस मंत्र का आज हमें जप करना चाहिए, कौन सा भोग माँ को अर्पित करना चाहिए और माँ के प्रसन्नता के लिए हमें कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे कि माँ प्रसन्न हो और समस्त प्रकार की समस्याओं से हमें मुक्ति मिल सके, समस्त प्रकार की कामनाएं हमारी पूर्ण हो, इसके लिए आज हमें विशेष क्या करना चाहिए। तो ये सभी बातें मैं आज आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। दोस्तों, नवरात्रि के इन नौ दिनों में माँ भगवती दुर्गा के अलग अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है। जैसे कि पहले दिन हमने माँ शैलपुत्री की पूजा की, दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की और नवरात्रि के तीसरे दिन हम Maa Chandraghanta की पूजा करेंगे। माँ भगवती दुर्गा का तीसरा स्वरूप Maa Chandraghanta का स्वरूप है और Maa Chandraghanta की पूजा से हमारे मन के जो डर होते हैं, भय होते हैं, उनसे मुक्ति मिलती है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है, जन्म जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं, समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण होती हैं, वाणी में सौम्यता प्रदान करती हैं Maa Chandraghanta, हमारे व्यक्तित्व में सौम्यता प्रदान करती हैं और हमारी जो भी परेशानियां हैं उन सभी परेशानियों से मुक्ति दिलाती हैं। तो अगर आप शत्रुओं से परेशान हैं, Maa Chandraghanta की विधि विधान से पूजा कीजिए। अगर आपका चंद्रमा आपकी जन्म कुंडली में खराब है या फिर आपकी जन्म कुंडली में किसी भी प्रकार का ग्रह दोष है तो आपको नवरात्रि के तीसरे दिन Maa Chandraghanta की पूजा करने से इन सभी प्रकार की समस्याओं से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, Maa Chandraghanta की पूजा करते समय हमें पूरे सच्चे मन से माँ की पूजा करनी चाहिए, विधि विधान से करनी चाहिए, उनके प्रिय भोग, उन्हें उनकी प्रिय वस्तुएं, उनके प्रिय मंत्र का जप करना चाहिए। इससे माँ भगवती की कृपा हमें शीघ्र ही मिल जाती है। दोस्तों, बात करें माँ भगवती चंद्रघंटा के स्वरूप की, कौन सा स्वरूप माँ का है जिसे हम जब पूजा करते हैं तो स्मरण करना चाहिए। दोस्तों, Maa Chandraghanta का स्वरूप स्वर्ण के समान कांतिमय है, तपे हुए स्वर्ण के समान कांतिमय है। चेहरा बहुत शांत है, बहुत सौम्य है और मुख पर सूर्यमंडल की आभा छिटक रही है। Maa Chandraghanta के सिर पर अर्ध चंद्रमा मंदिर के घंटे के आकार में सुशोभित हो रहा है और इसके कारण देवी का नाम चंद्रघंटा है। अपने इस रूप से माता देवगण, संतों और भक्तजन के मन को संतोष प्रदान करती हैं, प्रसन्नता प्रदान करती हैं। माँ के इसी स्वरूप का हमें ध्यान करना चाहिए। Maa Chandraghanta अपने प्रिय वाहन सिंह पर आरूढ़ है और अपने दसों हाथों में उन्होंने अस्त्र शस्त्र ले रखे हैं, जैसे कि खड़ग, तलवार, ढाल, गदा, पाश, त्रिशूल, चक्र, धनुष और भरे हुए तरकस लिए मंद मंद मुस्कुरा रही हैं। माँ का ये जो स्वरूप है बहुत ही मनमोहक है, मन को मोहने वाला है। इस स्वरूप का ध्यान हमें पूजा के समय करना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि माँ भगवती दुर्गा की उत्पत्ति कैसे हुई।
दोस्तों, एक पौराणिक कथा के अनुसार देवताओं और असुरों के बीच लंबे समय तक युद्ध चला था। असुरों का असुरों का जो स्वामी था महिषासुर था और देवताओं के इंद्र थे। महिषासुर ने देवताओं पर विजय प्राप्त करने के लिए इंद्र का सिंहासन हासिल कर लिया और स्वर्गलोक पर राज करने लगा। इसे देखकर सभी देवतागण परेशान हो गए और इस समस्या से निकलने का उपाय जानने के लिए त्रिदेव यानी कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश के पास गए। देवताओं ने बताया कि महिषासुर ने इंद्र, चंद्र, सूर्य, वायु और अन्य देवताओं के सभी अधिकार छीन लिए हैं और उन्हें बंधक बनाकर स्वयं स्वर्गलोक का राजा बन गया है। देवताओं ने बताया कि महिषासुर के अत्याचार के कारण अब जो देवता हैं वो पृथ्वी पर विचरण कर रहे हैं और स्वर्ग में उनके लिए कोई स्थान नहीं है। ये सुनकर ब्रह्मा, विष्णु और भगवान शंकर को अत्यधिक क्रोध आया। क्रोध के कारण तीनों के मुख से ऊर्जा उत्पन्न हुई। देवगणों के शरीर से निकली हुई ये ऊर्जा भी उस ऊर्जा से जाकर मिल गई। ये दसों दिशाओं में व्याप्त होने लगी। तभी वहां एक देवी का अवतरण हुआ। भगवान शंकर ने देवी को त्रिशूल और भगवान विष्णु ने चक्र प्रदान किया। इसी प्रकार अन्य देवी देवताओं ने भी माता के हाथों में अस्त्र शस्त्र सजा दिए। इंद्र ने भी अपना वज्र और ऐरावत हाथी से उतरकर एक घंटा दिया। सूर्य ने अपना तेज दिया और तलवार दिया और सवारी के लिए शेर दिया। देवी अब महिषासुर से युद्ध के लिए पूरी तरह तैयार थी। उनका विशालकाय रूप देखकर महिषासुर ये समझ गया कि अब उसका काल आ गया है। महिषासुर ने अपनी सेना को देवी पर हमला करने के लिए कहा। अन्य दैत्य और दानवों के दल भी युद्ध में कूद पड़े। देवी ने एक ही झटके में दानवों का संहार कर दिया। इस युद्ध में महिषासुर तो मारा गया, साथ में अन्य बड़े दानव और राक्षसों का भी संहार माँ ने कर दिया। इस तरह माँ ने सभी देवताओं को असुरों से अभयदान दिलाया। तो माँ भगवती की जब हम पूजा करते हैं, चंद्रघंटा स्वरूप की जब पूजा की जाती है, तो हमें शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने का आशीर्वाद Maa Chandraghanta प्रदान करती हैं। जरूर करनी चाहिए हमें Maa Chandraghanta की पूजा। इनसे हमें वाणी में भी शीतलता मिलती है और हमारे व्यक्तित्व में भी शीतलता और सौम्यता मिलती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि Maa Chandraghanta की पूजा विधि क्या है। दोस्तों, आज के दिन यानी कि नवरात्रि के तीसरे दिन माँ की पूजा करने के लिए प्रातःकाल जल्दी उठें, स्नान इत्यादि करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके माँ की पूजा करनी चाहिए। आज के दिन अगर आप लाल या पीले वस्त्र धारण करते हैं, सुनहरे वस्त्र धारण करते हैं तो बहुत श्रेष्ठ होता है। माँ को ये रंग बहुत प्रिय है। आज के दिन जब आप माँ का आवाहन करते हैं, पूजा करते हैं, अगर आपके पास Maa Chandraghanta का कोई स्वरूप है, कोई विग्रह है या फिर आपके पास उनकी कोई तस्वीर है तो आप स्थापित कीजिए उनको, या फिर आप माँ दुर्गा के स्वरूप में ही Maa Chandraghanta का स्मरण कीजिए, उनका ध्यान कीजिए। हाथों में लाल पुष्प लेकर चंद्रघंटा का ध्यान करना है और माँ की पूजा करनी है। धूप दीप नैवेद्य से माँ की पूजा करें। अगर आपके पास माँ दुर्गा का विग्रह है तो उसका आप स्नान कराएं पंचामृत से और पूजा करें, उनकी वस्त्र धारण करवाएं।
शुद्ध घी का दीपक जलाकर माँ की आरती करें, कपूर जलाकर माँ की आरती करें। आपको पूजा करते समय माँ को भोग क्या अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, आज के दिन माँ को जो प्रिय वस्तुएं हैं, दूध से बनी हुई वस्तुएं बहुत प्रिय हैं, तो दूध से बनी हुई मिठाइयाँ आप माँ को अर्पित कर सकते हैं। सफ़ेद मिठाई या फिर खीर का भोग भी माँ को बहुत प्रिय है, तो आप मखाने की खीर, केसर की खीर माँ को भोग में अर्पित कर सकते हैं। इसे अर्पित करने से माँ की कृपा आपको मिल जाती है। आज के दिन आपको किस मंत्र का जाप करना चाहिए? आज के दिन आपको एम श्रीम शक्तयै नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए या फिर ओम देवी चंद्रघंटायै नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए, या माँ दुर्गा की स्तुति करना चाहिए कि या देवी सर्वभूतेषु Maa Chandraghanta रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इन मंत्रों के द्वारा आप माँ को प्रसन्न कर सकते हैं। माँ की आराधना करनी चाहिए। एक मंत्र का आपको जाप कम से कम 108 बार जरूर करना चाहिए। आप किसी भी मंत्र का जाप 108 बार कर लीजिए, चाहे ओम देवी चंद्रघंटायै नमः, एम श्रीम शक्तयै नमः, या फिर उनकी स्तुति का जाप कर लीजिए। सबसे पहले आपको इसका जाप करना चाहिए। जैसे पूजा आप कर लेते हैं तो आप सर्वप्रथम इस जाप को करें, उसके बाद ही आपको किसी दूसरे मंत्र का जप करना चाहिए। माँ भगवती का जो स्वरूप है, नौ स्वरूप, जब आप पूजा कर रहे हैं, हर रोज की जो पूजा कर रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले जो स्वरूप की आप उस दिन उस दिन जो भी स्वरूप का दिन होता है उस दिन आपको उनके मंत्र का पहले जाप करना चाहिए। उसके बाद आपने जो भी मंत्र ले रखा है उस मंत्र का आप जाप कीजिए। ये श्रेष्ठ होता है कि हम हर दिन उस प्रत्येक स्वरूप का ध्यान करें और उनके मंत्र का सर्वप्रथम जाप करें, तो इससे हमें विशेष फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आज के दिन हमें माँ को ऐसी कौन सी वस्तुएं अर्पित करनी चाहिए जिससे कि हमारी समस्त प्रकार की परेशानियां दूर हों, जो माँ की प्रिय वस्तुएं हैं। दोस्तों, आज के दिन अगर आप लाल सेब माँ को अर्पित करते हैं तो आपको माँ भगवती दुर्गा की कृपा मिलती है और समस्त प्रकार की आपकी कामनाएं पूर्ण होती हैं, शत्रुओं पर भी विजय मिलती है और आपके जीवन में समस्त प्रकार की खुशियों का संचार होता है। आज के दिन आपको माँ को प्रिय पुष्प जो है शंख पुष्पी का फूल अर्पित करना चाहिए या फिर आप कमल का फूल भी अर्पित कर सकते हैं। शहद का भोग लगाने से समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। आज के दिन माँ भगवती के चंद्रघंटा स्वरूप को आप शहद का भोग जरूर अर्पित करें। तो इस तरह से हमें माँ दुर्गा की पूजा करनी है नवरात्रि के तीसरे दिन Maa Chandraghanta स्वरूप में। और चंद्रघंटा स्वरूप में जब आप पूजा करेंगे तो आपके मन की हर इच्छा पूर्ण हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।